Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका नेक्स्ट, ठीक है, जो कि फोर्थ है, ठीक है। यूनिट दो का आपका क्या है, यूनिट दो का क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, जो कि हम पढ़ रहे हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, ठीक है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, ठीक है, जो कि आपका Zoology का पोर्शन है bsc 2nd semester के लिए, ठीक है, Zoology bsc 2nd semester. सबसे पहले हमने फर्स्ट और सेकंड यूनिट के एक से चार तक क्वेश्चन, एक से तीन क्वेश्चन तक, ठीक है, एक एक करके हमने डिस्कस कर लिया। आज हम बात करेंगे फोर्थ क्वेश्चन की, ठीक है, जिसमें आपसे कह रहा है कि आइसोएन्जाइम्स व प्रोएन्जाइम्स में क्या अंतर है, इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है, क्या अंतर होता है, वो आपने बताना है, ठीक है, किसमें, आइसोएन्जाइम व प्रोएन्जाइम के बीच में, ठीक है। तो बात करते हैं give give the difference between isoenzyme and proenzyme. तो सबसे पहले बात करेंगे हम आइसोएन्जाइम्स, यानी कि आइसोएन्जाइम्स आपका क्या होता है, ठीक है, कुछ एग्जाम्पल भी इसके होंगे। उसके बाद हम देखेंगे आपका प्रोएन्जाइम्स क्या होता है, ठीक है, उसमें भी कुछ ना कुछ एग्जाम्पल आपके दिए होंगे, इसी आधार पर इन दोनों में हम क्या हो जाएगा, आपका अंतर हो जाएगा, ठीक है। तो यह एंजाइम के क्या होते हैं, पॉलीमर होते हैं, ठीक है, जो आइसोमर आइसो एंजाइम्स है वो क्या होते हैं आपके, कह रहे हैं एंजाइम्स के पॉलीमर, ठीक है, यानी कि एंजाइम्स के आपके बहुलक होते हैं, ठीक है। मीन्स जब एंजाइम आपके बहुत सारे मिल जाएं, ठीक है, एंजाइम आपके मान लो एंजाइम प्लस एंजाइम प्लस आपका क्या हो गया एंजाइम, तो ये क्या हो जाएंगे थ्री एंजाइम, ठीक है, तीन एंजाइम की श्रृंखला का एक बड़ा यौगिक बन जाएगा, तो वही क्या कहलाएगा आपका पॉलीमर एंजाइम, ठीक है, और क्या हो जाएगा वो आपका आइसो एंजाइम, ठीक। मीन्स बहुत सारे एंजाइम जब आपस में मिल जाएंगे, आपस में जुड़ जाएंगे, तो वो क्या बन जाएगा आपका पॉलीमर, और उसी को हम क्या कहेंगे आइसो एंजाइम, ठीक है। कह रहा है ये एंजाइम के पॉलीमर होते हैं, ठीक है। कह रहा है ये एंजाइम के भौतिक रूप से भिन्न तथा तरल सरलता से पृथक होने वाले रूप हैं। कैसे हैं ये, भौतिक रूप में तो कैसे होते हैं, भिन्न भिन्न होते हैं, लेकिन सरलता से इनको अलग किया जा सकता है, ठीक है। जिनके गतिज गुण तो अलग अलग होते हैं, अतः के एम वैल्यू कैसी होती है, डिफरेंट, ठीक है। गतिज गुण गुण कैसे होंगे इनके, अलग अलग, ठीक है, कोई किसी स्पीड से गति कर रहा होगा, कोई किसी स्पीड से गति कर रहा होगा, लेकिन इनका जो के एम वैल्यू होता है, ठीक है, जिसे मिकेल कांस्टेंट कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, Michaelis constant, sorry C O N S T A N T, Michaelis constant, ठीक है। तो इसका मान कैसा होगा, डिफरेंट होगा, ठीक है, अलग अलग होगा, ठीक है। गतिज गुण तो अलग अलग होते हैं, अर्थात जो आपका के एम वैल्यू डिफरेंट होती है, ठीक है, तो दोनों कैसे हो जाएंगे इसके आपके डिफरेंट हो जाएंगे। ये जो आपका के एम होता है ये क्या होता है, कंसंट्रेशन होती है किसी सॉल्वेंट की, ठीक है, किसी सॉल्वेंट की या किसी सबस्टेंस की कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है।
किसी सबस्ट्रेट की आपकी क्या दिखाता है, ये कॉन्सेंट्रेशन को दिखाता है, कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है। और ये अपोज करता है कि ये अपने हाफ पीरियड टाइम में ये मैक्सिमम वैल्यू पर चला जाए, ठीक है। इसका बी कैसा हो जाए, मैक्स हो जाए, ठीक है। इसका बी कैसा हो जाए, हाई हो जाए, सबसे ज़्यादा हो जाए, ठीक है। तो ये क्या होता है इसका के एम वैल्यू, ठीक है, जिसे मिकेल कांस्टेंट के नाम से कहते हैं। ये भी कैसी होती है, डिफरेंट होती है, पर प्रतिक्रिया को उत्प्रेरित करने की सामर्थ्य होती है। लेकिन जो आपकी प्रतिक्रिया होती है, ठीक है, एंटी रिएक्शन होती है, उसको क्या कर देता है, ये प्रेरित कर देता है, ठीक है, उत्प्रेरित कर देता है। यह है असमान भी हो सकते हैं, ठीक है, ये दोनों आपस में कैसे हो तक हो सकते हैं, डिफरेंट हो सकते हैं, एक दूसरे से भिन्न हो सकते हैं, क्योंकि यह एक ही सब यूनिट के बने होते हैं, ठीक है। जैसे अभी ऊपर जाना था, ये क्या होते हैं, एंजाइम के पॉलीमर होते हैं, तो ये दोनों कैसे होते हैं भाई, एक ही सब यूनिट के बने होते हैं, तो ठीक है, तो ये कैसे हो सकते हैं आपके, असमान भी हो सकते हैं, लेकिन विभिन्न संयोगों के संयोगों में व्यवस्थित होते हैं। विभिन्न केसेस में इन्हें क्या कहते हैं, होमोलॉगस जीन द्वारा कोड किया जा सकता है, ठीक है। विभिन्न केस में इन्हें क्या किया जा सकता है, होमोलॉगस जीन्स, यानी कि एक समजात जीन्स की श्रेणी में इन्हें कोडित किया जा सकता है या बनाया जा सकता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा आपका डीहाइड्रोजनेज, और क्या हो जाएगा आपका ऑक्सीडेज, और क्या हो जाएगा आपका फास्फेट, ठीक है। तो ये कुछ एग्जाम्पल हैं आपके किसके, आइसो एंजाइम के, ठीक है। कौन से, डीहाइड्रोजनेज, ऑक्सीडेज और आपका फास्फेट, ठीक है। तो ये आइसो एंजाइम के एग्जाम्पल हो जाएंगे आपके। तो इतना हो गया आपका आइसो एंजाइम के बारे में, ठीक है। अब जानना है प्रो एंजाइम, ठीक है, क्या है आपका, सेकंड है प्रो एंजाइम। फिर इन दोनों में क्या हो जाएगा आपका अंतर हो जाएगा। प्रो एंजाइम सजीवों में अनेक प्रोटीन्स का संश्लेषण एवं स्राव पूर्वगामी प्रोटीन के रूप में होता है। जो आपके सजीव जितने भी आपके लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, ठीक है, उनमें प्रोटीन का संश्लेषण यानी कि प्रोटीन का फॉर्मेशन, ठीक है, प्रोटीन का फॉर्मेशन, ठीक है, जिसे सिंथेसिस कहते हैं, ठीक है, और स्राव, ठीक है, प्रोटीन के रूप में होता है, ठीक है, किसके रूप में होता है, पूर्वगामी प्रोटीन के रूप में होता है, ठीक है। इनको प्रो प्रोटीन्स कहते हैं। क्या कहते हैं इन्हें, प्रो प्रोटीन्स, ठीक है, यानी कि ये पहले ही क्या थे, प्रोटीन्स ही थे, ठीक है। प्रो प्रोटीन्स का परिपक्व प्रोटीन में रूपांतरण में कई कई प्रोटियोलिटिक क्लिप भाग लेते हैं। किसमें, जो प्रो प्रोटीन का परिपक्व प्रोटीन में रूपांतरण में कई प्रोटियोलिटिक आपके क्लिप्स जो है भाग लेते हैं, ठीक है। इस प्रोटियोलिटिक के बाद क्या होता है, यह सक्रिय प्रोटीन प्रोएंजाइम का रूप ले लेते हैं, ठीक है। अब ये जो आपका प्रोटोलाइसिस हुआ है, प्रोटियोलाइसिस हुआ है, मतलब बाय पार्शियल ब्रेकडाउन, यानी कि पार्शियल मतलब कुछ आंशिक ही इसमें टूटा हुआ होगा, ठीक है, कुछ आंशिक ही इसमें ब्रेकडाउन हुआ होगा। इसके बाद क्या हुआ है, यह सक्रिय प्रोटीन प्रोएंजाइम का रूप ले लेगा। उसके बाद अगर हम इसके कुछ एग्जाम्पल की या उदाहरण की बात करें तो यहाँ पर आपके प्रो एंजाइम्स के कुछ उदाहरण हो जाएंगे। जैसे आपका क्या हो जाएगा, प्रोटियोलिटिक एंजाइम, ठीक है, क्या है, प्रोटियोलिटिक एंजाइम निष्क्रिय अवस्था में स्रावित होता है। क्या होगा, निष्क्रिय, यानी कि जब ये स्रावित होगा तो ये एक्टिव नहीं होगा, ठीक है, कैसा होता है, निष्क्रिय अवस्था में ये स्रावित होता है आपका कौन सा, प्रोटियोलिटिक एंजाइम, ठीक है। फर्स्ट आपका क्या हो जाएगा, प्रो, प्रोपे, प्रोपेप्सिन एज पेप्सिनोजन, ठीक है, प्रोपेप्सिन एज पेप्सिनोजन, ठीक है। सेकंड आपका क्या हो जाएगा, प्रोट्रिप्सिन एज ट्रिप्सिनोजन, ठीक है। थर्ड क्या हो जाएगा आपका, प्रोकाइमोट्रिप्सिन एज काइमोट्रिप्सिनोजन, ठीक है। तो इस तरह से तीन आपके जो है एंजाइम है, ठीक है, उदाहरण है इनके, ठीक है, किसके आपके प्रो एंजाइम्स के, ठीक। इनको आपको अच्छे से लिख लेना है, देख लेना है किस तरह से कहाँ स्पेलिंग्स आपको लिखनी है, ठीक है, कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए स्पेलिंग में लिखते समय, ठीक है। तो ये है आपके तीन एग्जाम्पल्स, इनको देख लो, ठीक है। ये फर्स्ट आपका क्या है, प्रोपेप्सिन एज पेप्सिनोजन। सेकंड क्या है आपका, प्रोट्रिप्सिन एज ट्रिप्सिनोजन। थर्ड क्या है आपका, प्रोकाइमोट्रिप्सिन एज काइमोट्रिप्सिनोजन, ठीक है। तो इस तरह से इनको तीनों को आपको क्या कर देना है, लिख देना है, ठीक है। और आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है यहाँ से फोर्थ, सॉरी फोर्थ आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका शॉर्ट आंसर टाइप का फोर्थ क्वेश्चन, ठीक है। इस तरह से अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and share the video.